Good morning twelfth class. हम जो लेसन देख रहे हैं, जिसकी कल हम समरी किए थे, वो लेसन है अपना दी लास्ट Lesson. और आपका ये दी लास्ट Lesson जो है वो अल्फोंसे दाउडेट ने लिखे हैं। फ्रेंच नॉवलिस्ट हैं और शॉर्ट स्टोरीज भी लिखते हैं। इस लेसन की जो पृष्ठभूमि है वो 1870 में एक वॉर हुआ जर्मनी और फ्रांस के मध्य। उस युद्ध का क्या इफेक्ट पड़ा, उस युद्ध से क्या कुछ कहानी बनी, वह इसमें बताया गया है। ये पूरी कहानी जो है इसमें आप कह सकते हैं नरेटर की जो भूमिका है, यानी जो कहानी जो हमें सुनाएगा वो एक छोटा बालक है और जिसमें उस बालक का नाम फ्रेंच रखा गया है। देखिए कि पूरी जो कहानी है, जैसा मैंने पहले ही कहा कि ये जो कहानी है पूरी, इसमें जर्मनी जो है वो फ्रांस के दो जिले, दो डिस्ट्रिक्ट अल्सेक और लोरेन पे कब्जा कर लेती है और उन दोनों पे कब्जा होने की वजह से वहाँ, क्योंकि उस समय जर्मनी की जो राजधानी थी वो बर्लिन थी और बर्लिन से ऑर्डर आ गया कि भाई आज से लोरेन में और अल्सेक जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें फ्रेंच लैंग्वेज की जगह जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो ये जो बालक है फ्रेंच, ये पूरी कहानी सुनाता है। ये क्या कहता है देखिए, ये कहता I started for school very late that morning. यूँ समझ सकते हैं उस सुबह, क्योंकि एडवर्ब है पहले आएगी, उस सुबह फ्रेंच जो है उसने स्टार्टेड किया, यानी वो निकला, वी टू है, ध्यान से देखना, वो निकला, कहानी है पूरा पास्ट में चलेगा, tense oblique sequence of tense, उसी में अब ये रहना है, यानी पूरा पास्ट का सीक्वेंस रहेगा। वो कह रहा है कि स्कूल के लिए, स्कूल के लिए उस सुबह वेरी लेट काफ़ी देरी से वो निकला, चला। ठीक है जी। यूजुअली छोटे बच्चे ऐसा करते भी हैं। And was in great dread of देखिए जी स्कोल्डिंग ध्यान से देखिए मैं बताता हूँ आपको। स्कोल्डिंग इसका अर्थ होता है जी फटकार। और ये वोज यहाँ we to है लिंकिंग वर्ब है, जिसको कोपुला वर्ब भी कह सकते हैं, और मैं था, ये जिसको आप बी का पार्ट कहते हैं, वही है कि मैं था इन ग्रेट ड्रीड ऑफ़ का अर्थ होता है अत्यधिक डर जाना या भयभीत होना, कि मैं अत्यधिक भयभीत था, डरा हुआ था, किस चीज़ से? कि मुझे फटकार लगेगी। किसकी और क्यों? आगे लिखा है। देखिए स्पेशली विशेष रूप से बिकॉज़ क्योंकि मिस्टर हेमल मिस्टर हेमल कौन है? देखिए, मैं ऊपर लिख रहा हूँ। इसके जो करेक्टर्स हैं, उसमें एम हेमल वर्ड कई बार आएगा और ये एम हेमल उनके क्लास टीचर हैं, यानी कक्षा अध्यापक हैं और छोटी कक्षाओं में लगभग एक दो अध्यापक ही सारे विषय पढ़ा देते हैं। तो क्योंकि एम हेमल है हेड सेड उन्होंने बोल रखा था। क्या बोला? डेट ही वुड क्वेश्चन वो प्रश्न करेंगे। देखिए जी एच वी और ये मेन वर्ब यानी ये पास्ट का भी पास्ट है, ये तो पास्ट है ही। और आप ध्यान से देखेंगे पास्ट का भी पास्ट मतलब यदि यहाँ मैं लिख दूँ कि जनवरी 1870 और यहाँ लिखूं 16 जनवरी तो इसका मतलब ये एम हेमल ने कब कहा होगा? 16 जनवरी से पहले वाले दिन, यानी 15 जनवरी को कहा होगा। तो पास्ट का भी पास्ट डायरेक्ट इनडायरेक्ट में यही करते हैं आप, पूरे सिंपल को प्रेजेंट, जितना भी प्रेजेंट टेंस उसको पास्ट में बदल देते हैं और पास्ट को भी पास्ट में बदल देते हैं। क्योंकि एम हेमल हेड सेड वो कह चुके थे डेट की ही वुड क्वेश्चन वो प्रश्न करेंगे अस हमसे ऑन पार्टिसिपल्स। व्याकरण का एक टॉपिक होता है जी पार्टिसिपल। एक प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है जिसमें वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ क्या जोड़ते हैं, आईएनजी। एक पास्ट पार्टिसिपल होता है जिसको आप वी थ्री के रूप में पढ़ते हैं, और एक परफेक्टिव पार्टिसिपल होता है जिसमें हैविंग प्लस वी थ्री काम में लेते हैं। व्याकरण का एक टॉपिक है और गहराई में हम व्याकरण का जो जब देखेंगे तो बात करेंगे। फिलहाल आप इतना मान लें कि V one plus I N G present participle, V three past participle और having plus V three perfective participle होता है। तो वो पार्टिसिपल पे प्रश्न करेंगे। And I didn't know the first word about them.
देखिए, और मुझे नहीं पता था, देखिए नेगेटिव आ गया सेंटेंस, नेगेटिव आते आपको पता है, हम सब जानते हैं डी थ्री का नियम, डी थ्री यानी डू, डज और डिड, इनका प्रयोग प्रेजेंट सिंपल में डू और डज का और पास्ट सिंपल में डिड का करते हैं यदि वाक्य दिया गया क्या हो, नेगेटिव हो। तो I didn't know, मैं नहीं जानता था, और डिड के साथ और इन सब डी थ्री के साथ हमेशा we one आता है, हम सब जानते हैं। The first word about them, ये देम आया है पार्टिसिपल के लिए कि मैं तो पार्टिसिपल का पहला शब्द भी नहीं जानता था, यानी आप यूँ कह सकते हैं कि पार्टिसिपल का पी भी उसको मालूम नहीं, कोई खोज खबर उसको नहीं है, पढ़ाई वो करता ही नहीं था। Full stop. For a moment, एक क्षण के लिए, अब आप कहानी सुनना ध्यान से, यहाँ एक छोटा सा चित्र बना रहा हूँ कि ये मान लेते हैं ये फ्रेंच का होम है इस बालक का, ये यहाँ से निकला और यहाँ मान लो स्कूल है, ये इमारत स्कूल की मान ली। रास्ते में एक क्षण के लिए वो क्या सोचता है, देखिए कि रास्ते में फॉर ए मोमेंट, एक क्षण के लिए, I thought, मैंने सोचा, ऑफ रनिंग अवे, कि मैं भाग जाऊँ। रनिंग अवे भाग जाना मतलब स्कूल नहीं जाना, घर से तो निकल आया। एंड स्पेंडिंग और बिताऊं द डे पूरा दिन, out of the doors. Out of the doors का मतलब यहाँ है घर से बाहर, यानी वहाँ से निकल आऊँ और पूरा घर से बाहर वो दिन है जो है उसको बिताऊं। It was so warm so bright. ये कह रहा है कि पहले तो वो स्कूल से ही काफ़ी देरी से चला है, और जब वो देरी से चला तो उसके दिमाग में एक बात ये भी आ गई कि मैं पूरा दिन, दिन जो है वो बाहर गुजारूं। फिर वो कहता है इट वॉज सो वार्म, कि मौसम काफ़ी गर्म था, सो ब्राइट। सो ब्राइट का अर्थ होता है, देखिए मैं ध्यान से ऊपर लिख रहा हूं, आप देखिएगा, ब्राइट का अर्थ होता है जब बहुत ज़्यादा धूप निकली हुई हो, अत्यधिक धूप जब निकली हुई हो, उसके लिए धूप ज़्यादा खिली हुई हो, उस दिन के लिए कहा जाता है। The birds are chirping at the edge of the woods. ये जो चर्पिंग वर्ड है इसका मतलब होता है चहचहाट करना। बर्ड्स यानी पक्षी, वो कह रहा है कि पक्षी जो थे वो क्या कर रहे हैं, चहचहाट कर रहे हैं। कहाँ, एज का अर्थ है किनारा, ऑफ द वुड्स, देखिए यहाँ वुड्स दिया है तो एक बात तो आप तय मान लें, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि हम सब जानते हैं वुड लकड़ी अनकाउंटेबल होती है, एक आप वन वुड टू वुड ऐसे बोल नहीं सकते, तो इसका प्लूरल बना है, इसका मतलब साफ ये है लकड़ी के संदर्भ में नहीं है, इसका अर्थ है वन।
तो वन जो है पास में, उसके किनारे पक्षी चहचहा रहे हैं। And in the open field, और खुला मैदान है, कहाँ? Back of the saw mill. Saw mill का अर्थ है आरा मशीन। सो मिल आरा मशीन, जहाँ आरा मशीन तो आप देखे भी होंगे, लकड़ियाँ वगैरह चीरी जाती हैं। The Prussian soldier. अब आप ये देखें कि आरा मशीन के पीछे खुले मैदान में जो पर्शियन है, जिसको प्रसा भी कहा जाता है, उसके सैनिक क्या कर रहे थे? वह ड्रिलिंग। ये शब्द सेना के संदर्भ में बार बार आता है, इसका अर्थ होता है प्रैक्टिस, अभ्यास करना। अब ये जो परसा वर्ड लिखा है, जिसको मैंने कहा कि पर्शियन या परसा दोनों ही कहा जाता है, उसका मतलब क्या? आप देखिए, उसका मतलब ये है कि इसमें एक देश की सेना नहीं थी। ये जो जो परसा वर्ड लिया गया है या पर्शियन जिसको कहा गया है, इसमें परसा मतलब पर्शियन भी कह सकते हैं। इसमें एक देश की सेना नहीं थी, इसमें जर्मनी इसमें जर्मनी, पोलैंड, स्कॉटलैंड और एक और देश थे, ये उनका एक समूह था, उनकी सेना इसमें थी और वो वहाँ ड्रिल कर रहे हैं। इसका मतलब एक बात तो साफ है कि फ्रांस में जर्मनी के सैनिक ड्रिल कर रहे हैं, तो ये बात तो तय होगी कि वहाँ जर्मनी का कब्जा हो चुका है, आधिपत्य स्थापित हो चुका है। It was all much more tempting than the rules for participle. वो कह रहा है कि यह सब, देखिए, ऑल मच मोर, कि जो सारी चीजें थी, पक्षियों की चहचहाट, आरा मशीन, खुला मैदान, ये सारी चीजें पार्टिसिपल्स के नियमों की तुलना में, देन तुलना, ये वो डिग्री वाला, रूल्स ऑफ पार्टिसिपल की तुलना में क्या थी? टेम्पटिंग थी। ये टेम्पटेशन वर्ड कई बार आता है जी, आकर्षण होता है, प्रलोभन, और जो युवा रहते हैं उनके लिए तो बहुत बार आता है कि भ्रमित हो जाते हैं युवा। बट लेकिन I had the strength to resist, ये रिजिस्ट वर्ड तो बहुत आता है, जो अपनी घड़ी है उसके नीचे वाला डायल है उस पर भी लिखा होता है वाटर रिजिस्ट, यानी रिजिस्ट का अर्थ है रोक देना, पानी उसके अंदर नहीं जाएगा, उसका मतलब ये हुआ। तो मेरे अंदर इतनी ताकत थी कि मैंने अपने आप को रोका, यानी उन भावनाओं पे नियंत्रित किया। कौन सी भावनाएं? जो मुझे ये कह रही थी कि मैं पूरा दिन कहाँ बिताऊं, घर से बाहर। ये लिखा देखो, spending the day out of doors and hurried off to school, और मैं तेज गति से विद्यालय के लिए निकल पड़ा, तेज गति से विद्यालय की तरफ चल पड़ा। ठीक है जी।
अब मैं फिर वही चित्र ले रहा हूँ, ये उसका घर, ये स्कूल, वो जा रहा है, ऐसे रास्ता मुड़ा भी होगा, सीधा भी होगा, ऐसे कल्पना है ये, ऐसा होगा रास्ता, ठीक है। When I pass the town hall, वो कह रहा है कि जब मैं टाउन हॉल के निकट से गुजरा, मैं आपको टाउन हॉल की परिभाषा यूँ समझा सकता हूँ कि पहले कोई भी खबर यदि देनी होती थी वो टाउन हॉल पे चस्पा कर दी जाती थी, नोटिस लगा दिया जाता। टाउन हॉल का मतलब होता है सामुदायिक भवन, सामुदायिक मतलब सबका, उसको टाउन हॉल कहते हैं। तो जब मैंने सामुदायिक भवन को पार किया, देयर वॉज, वहाँ थी, ये फिर मेन वर्ब होगी, एक क्राउड, भीड़, इन फ्रंट ऑफ के सामने, द बुलेटिन बोर्ड, इसको आप यूँ कह सकते हैं नोटिस बोर्ड। क्या कह सकते हैं जी? नोटिस बोर्ड, क्योंकि सारी खबर की सूचना, नोटिस का मतलब आप सब जानते हैं सूचना होता है, वो वहाँ से मिलती थी, उस सामुदायिक भवन पे चिपका दिया जाता था, क्योंकि 1870 का मतलब है न्यूज़पेपर या मल्टीमीडिया ये नहीं हुआ करता था, तो जो भी खबर है सरकार की वो वहाँ चिपका दी जाती। For the last two years, देखिए ध्यान से देखिए, पिछले दो वर्षों से ऑल our bad news, दो वर्ष से वो युद्ध चल रहा है 1870 के आसपास का, हमारी सारी की सारी खराब बुरी खबरें हैड कम आ रही थी फ्रॉम there, वहीं से, यानी वो सारी चीज़ें वहाँ चिपका दी जाती थी, सारी जो भी समस्याओं का वो सामना कर रहे थे वो सारी चीज़ें वहाँ, वहाँ से उसको प्राप्त हो रही थी। अब ये आगे डैश लगाई लिखा ना, इसका मतलब होता है जैसे, जैसे में क्या क्या देखना, द लॉस्ट बैटल्स, कि जितने भी हमने युद्ध हारे, हारे हुए युद्धों की कहानी, द ड्राफ्ट, वो कह रहा है कि हारे हुए युद्धों की कहानी वो भी हमें वहीं से मिल रही थी। और क्या कह रहा है, the draft the order of commanding officer. देखिए आप ध्यान से देखिए, ये जो वर्ड है जो ड्राफ्ट, ये जो वर्ड है ड्राफ्ट, इसका अर्थ साधारणतः इसका अर्थ होता है ढांचा, किसी चीज़ का डिजाइन वगैरह, लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो वो कोई आदेश के संदर्भ में है, सेना का आदेश, उसको ड्राफ्ट कहेंगे। The orders of commanding officer, CO जिसको बोलते हैं, यानी सेनापति के आदेश, जो हर देश का एक सेनापति होता है, कमांडिंग ऑफिसर होता है, उसके आदेश। And I thought to myself, और विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके मैंने अपने आप सोचा, रुक नहीं सकता क्योंकि स्कूल से वो क्या है, लेट है, स्कूल से वैसे वो लेट चला, ये लिखा इसने, वेरी लेट है, काफ़ी लेट है। तो वो कह रहा मैंने मन ही मन में सोचा चलते चलते, what can be the matter now, कि आज क्या मामला हो सकता है। वो ऐसा क्यों सोच रहा है? क्योंकि बुलेटिन बोर्ड के आगे बहुत ज़्यादा भीड़ जमा है, तो उसने सोचा कि आज भी कोई ना कोई मामला होगा। ठीक है जी। Then as I Then as I hurried by as fast I could go, फिर मैं उतनी ही तेज गति से चलने लगा। As fast as I could go यानी जितना तेज गति से मैं जा सकता था, ये मॉडल और मॉडल के आगे we zero, जितना जल्दी मैं चल सकता था मैं चल रहा था। The black Smith, और उसी समय रास्ते में वो तेज गति से चलने लगा और उसी समय वहाँ एक वॉचर नाम करके एक लोहार है, वो वहाँ बैठा हुआ कोई काम कर रहा है। Who was there, जो वहाँ था, विद his apprentice, ये अप्रेंटिस वर्ड टेंथ क्लास में भी आया होगा, थिंक टैंक का अप्रेंटिस था नूडल, इसका अर्थ होता चेला। उसका चेला वहाँ बैठा है, वो क्या कर रहे हैं, reading the bulletin called after me, कि लोहार और उसका चेला वहाँ अखबार पढ़ रहे थे। अखबार मतलब वो समाचार पत्र, बुलेटिन बोर्ड वाला समाचार वो पढ़ रहे थे। तो उन्होंने क्या कहा, कॉल आफ्टर मी, मेरे पीछे से कहा, don't go so fast bub, bub यानी बच्चे लड़के, इतना जल्दी से क्यों जा रहे हो? क्योंकि वो देखिए उसने लिखा है कि as fast as I could go, मैं जितना तेज चल सकता था मैं चल रहा था। और उन्होंने मेरा मजाक उड़ाते हुए, उस बच्चे का, फ्रेंच का मजाक उड़ाते हुए क्या कहा, इतना जल्दी क्यों जा रहे हो, you will get to your school in a plenty of time. वो कह रहा है कि इतना जल्दी क्यों जा रहे हो, अभी स्कूल पहुँचने, पहुँचने के लिए तुम्हारे पास बहुत समय है, पेनल्टी ऑफ टाइम बहुत समय पर्याप्त। वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि वो क्या था, वेरी लेट था, यानी आप यूँ समझ सकते हैं कम से कम भी 20-25 मिनट वो लेट है और अब वो तेज चल रहा है तो उसका मजाक उड़ाते हैं। आगे लिखा भी है देखो साहब, I thought he was making fun of me, और मैंने ये सोचा कि वो मेरा पक्का क्या कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। ये लिटिल फ्रेंच जो है वो कह रहा है कि मैंने ये सोचा, मैं ये भाप गया इस बात को कि वो लोग क्या कर रहे हैं, मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। एंड रीच्ड, और फिर मैं पहुँच गया। ये देखिए सब we to चल रहा है, sequence of tense. Mister M Hamel's little garden all out of breath, देखिए ऑल आउट ऑफ ब्रेथ का सिनोनिम्स वर्ड होता है, मैं लिख रहा हूँ पेंटिंग, और इस पेंटिंग का अर्थ होता है जी हाफना। और ये पेंटिंग वर्ड यदि आप वीडियो पॉज करके देखेंगे तो ये कहाँ आया था पेंटिंग, ये आया था आपका on the face of it में, वो डेयरी है, वो हाफते हुए कहाँ पहुँचता है, मिस्टर लैम के बगीचे में पहुँचता है। तो अब वो हाफते हाफते कहाँ पहुँच गया, वो पहुँच गया आपके वो जो स्कूल है एम हेमल का, उस एम हेमल के स्कूल में।
आगे देखिए, यूजुअली सामान्यतः when school began, V two फिर लिखा है, जब विद्यालय लगा होता था, there was great bustle, bustle का अर्थ है जी शोर शराबा, तो आप बहुत शोर शराबा रहता था और उसमें नहीं, विद्यालय कोई भी हो हर विद्यालय में शोर शराबा रहता है। Which could be heard out in the street, जिसको सुना जा सकता था। देखिए ध्यान से देखिए, ये मॉडल, ये बी और ये we three, यानी आपका वाक्य पैसिव। ये मॉडल, ये बी और ये we three यानी पैसिव, जिसको सुना जा सकता था आउट इन द स्ट्रीट, बाहर गली में। आवाजें क्या सुनी जा सकती थी, देखिए, the open and closing of desk, यानी डेस्क का खोलना और डेस्क का बंद करना, इस बात को सुना जा सकता था। लेसन्स, पाठों का रिपीटेड दोहराना इन यूनिसन, देखिए यूनिसन मैंने कल भी आपको बताया था, यूनिसन का अर्थ होता है करतल ध्वनि, करतल ध्वनि एक साथ बोलना। छोटे बच्चे बोलते हैं दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिये छह, जोर लगा लगा के, और शायद हम भी बोले होंगे, पता नहीं दो का टेबल कितनी बार बोला होगा। वेरी लाउड, बहुत जोर से, with our hands over our ears, यहाँ तक कि हाथ जो हैं वो कान पे रखने पड़ते हैं, टू अंडरस्टैंड बेटर, अच्छे ढंग से सुनने के लिए। और क्या सुन सकते थे? द टीचर्स ग्रेट रूलर, ये स्पेलिंग देखना ध्यान से, यहाँ इस रूलर का अर्थ होता है स्टिक, डंडा। अध्यापक का ग्रेट रूलर, ग्रेट वैसे तो महान होता है लेकिन यहाँ महान नहीं है, यहाँ है डरावना या बड़ा डंडा, और उसके रैपिंग करते ठोकने की आवाज़, खड़खड़ की आवाज़ ऑन द टेबल. अध्यापक कई बार टेबल पे स्टिक बजाता है ऐसे मारने के बजाय, उसकी आवाज़ सुनाई देती थी। आजकल तो ना मिले शायद। But now it was all so still, लेकिन आज सब कुछ बिल्कुल शांत था। आई हैड काउंटेड ऑन, ये बड़ा अच्छा वर्ड याद रखना जी, काउंटेड ऑन का अर्थ होता है सहारा लेना, सहारा लेना या निर्भर होना। मैं निर्भर था। द कमोशन, कमोशन का अर्थ होता है जी शोर शराबा। मैं इसी शोर शराबे के सहारे था, क्या कि शोर शराबा होगा और मैं कहाँ चला जाऊँगा। To get to my desk without being seen, फिर पैसे लिखा देख लो आप, बीइंग और सीन, कि मुझे कोई नहीं देखेगा और मैं चुपचाप वहाँ चला जाऊँगा शोर शराबे का, इसी शोर शराबे के सहारे में आया था, लेकिन आज तो सब कुछ शांत है। अब देखो क्या होता है। बट ऑफ कोर्स, लेकिन निसंदेह, दैट डे, उस दिन, everything had to be as quiet as Sunday morning. आगे प्रश्न बनेगा कि उस दिन स्कूल के बारे में अनयूजुअल क्या था, असाधारण क्या था, ये सारी बातें लिखनी पड़ेंगी। सब कुछ रविवार की सुबह की तरह बिल्कुल क्वाइट था।
थ्रू द विंडो खिड़की में से आई सो माई क्लासमेट्स जैसे मैं यहाँ चित्र बना रहा हूँ, देखिए आप, जैसे मान लो ये क्लास है और ये वो गेट है एंट्रेंस वाला तो यहाँ कोई विंडो वगैरह होगी और ये रास्ता है तो यहाँ घुसने से पहले उसने खिड़की से क्या देख लिया कि मेरे जो क्लासमेट्स थे ऑलरेडी इन their places वो पहले से अपनी जगह बैठे हुए थे एंड एम हेमल वॉकिंग और अध्यापक घूम रहे थे, ये होता है अप और ये होता है डाउन आगे पीछे जाना। देखिए तो मैंने देखा कि मेरे अध्यापक क्या कर रहे थे, ये आगे लिखा हुआ है, देख लो, मूविंग वॉकिंग कर रहे थे, up and down with his terrible iron ruler, बड़ा सा भयानक उन्होंने लोहे का डंडा ले रखा है, अंडर his arm, अपने भुजाओं के नीचे, आप समझ सकते हैं अंडर आर्म हम सब जानते हैं वहाँ। I had to open the door, had to, देखिए मॉडल मस्ट की जगह पास्ट टेंस के लिए आता है, मुझे खोलना था, कोई ऑप्शन नहीं है, दरवाज़ा खोलना था, एंड गो इन और अंदर जाना था, बिफोर एवरीबडी सबके सामने। यू कैन इमेजिन, आप कल्पना कर सकते हैं, how I blushed and how frightened I was. देखिए फ्राइटेंड का अर्थ होता है जी डरना, क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि मैं कितना डरा हुआ था। और ये जो ब्लश्ड होता है ना, ये कई बार आता है, इसका अर्थ होता है जी शर्मिंदा महसूस करना, शर्मिंदगी महसूस करना, और कई बार तो शर्म से लोग का चेहरा लाल हो जाता है। बट नथिंग हैपन, लेकिन कुछ भी घटित हुआ नहीं, कुछ भी बुरा हुआ नहीं। मिस्टर हेमल सो मी, उन्होंने मुझे देखा, एंड सेड, और कहा, वेरी काइंडली, बड़ी ही विनम्रता से, गो टू योर प्लेस, आप अपनी जगह जाओ, क्विकली, जल्दी से, लिटिल फ्रेंच, कि छोटे फ्रेंच आप जाओ, we were beginning without you, हम आपके बिना पाठ शुरू करने ही वाले थे, किया नहीं, करने वाले थे, ऐसा उन्होंने मुझे कहा। तो ये इस प्रकार इस पाठ को शुरुआत की गई है, बताया गया है। कल समरी मैंने हालांकि सब कुछ समझा दिया था, आज लाइन टू लाइन हम देख रहे हैं, तो इससे आगे हम कल के वीडियो में देखेंगे। आप नियमित अध्ययन करते रहें, हो सकता है यदि अच्छा रहा तो एक जुलाई से ऑफलाइन क्लासेस चलें, और अब उनका प्रारूप क्या रहेगा बोल नहीं सकते, लेकिन फ़िलहाल तो आप यही मान के चलें कि हमें लगातार और अच्छा अध्ययन करना है। आप जितना सीखें वो ढंग से सीखें, जल्दबाजी में कुछ नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है, वो लिटिल नॉलेज ऑलवेज डेंजरस वाली बात है। तो आप उसको करते रहें, सीखते रहें, रुकना मना है बस, ऐसा नहीं है कि आप रुक जाएं, उसको आप चलाते रहें, ठीक ठाक ढंग से करते रहें। ठीक है जी।